ओम शान्ति अपने ज्ञान नेत्र से देखे अपना स्रेष्ट ब्राह्मन स्वरूप मैं श्रेष्ट भाग्य का अधिकारी ब्राह्मन आत्मा हूँ ऐसा स्रेष्ट भाग्य सारे कल्प में सिवाय मेरे और किसी को भी मिल नहीं सकता मैं स्रेष्ट भाग्य का अधिकारी हूँ मुझे ये ब्राह्मन जनम मिला ही है कल्प पहले के भाग्य अनुसार मुझे ब्राह्मन आत्मा का जनम ही स्रेष्ट भाग्य के आधार पर है क्योंकि मेरा जनम स्वयम भगवान द्वारा हुआ है अनादी पिता शू पर्मात्मा और आदी पिता ब्राह्मा द्वारा मुझे ये अलोकिक जनम प्राप्त हुआ है जो जनम ही भाग्य विधाता द्वारा हुआ हो वो जनम कितना भाग्यवान हुआ अपने इस श्रेष्ट भाग्य को स्मृती मिलाकर खो जाए अपने भाग्य की खुशी में स्मृती में लाए मुझ ब्राह्मन आत्मा को कितने प्रकार के भाग्य प्राप्त है मेरा जनम ही भाग्य विधाता द्वारा हुआ है इस संसार में किसी भी धर्मात्मा वा महान आत्मा का ऐसा भाग्य नहीं जो स्वयम एक भगवान उनका बाब भी हो शिक्षक भी हो और सत्गुरू भी हो और मुझ भग्यवान आत्मा को तो एक शुपर्मात्मा द्वारा बाप के सम्मंद से वर्सा प्राप्त है शिक्षक के रूप से श्रेष्ट पढ़ाई और पद की प्राप्ती है और सद्गुरू के रूप से महा मंत्र और वर्दानों की प्राप्ती है मुझे बाबा द्वारा पिता के रूप में वर्सा प्राप्त है मैंने वर्से में सर्व खजानों का अधिकार प्राप्त किया है मुझे बाबा द्वारा पिता के रूप में श्रेष्ट पालना मिल रही है ये परमात्मा पालना कितनी उंची पालना है भक्त तो सिर्फ गाते है कि परमात्मा पालना हार है लेकिन मैं भग्यवान आत्मा हर कदम परमात्मा पालना का अनुभव कर रहा हूँ परमात्मा श्रीमत ही परमात्मा पालना है ऐसी स्रेष्ट पालना मुझे सिर्फ इस संगम युग पर प्राप्त है जो सत्युग में भी नसीब नहीं होगी वहां सत्युग में तो दिवताओ की पालना है और अभी संगम पर मैं परमात्मा पालना में चल रहा हूँ परमात्मा पालना में पल रहा हूँ स्तित हो जाए अपने श्रीष्ट नशे में मेरा पालनहार स्वयम भगवान है मैंने जनम ते ही बेहत के खजानों से भरपूर होकर अविनाशी वरसे का अधिकार ले लिया है जनम ते ही त्रिकाल दर्शी सत शिक्षक बाबा ने तीनों कालों की पढ़ाई मुझे कितनी सहज विधी से पढ़ाई है ये कितनी स्रेष्ट पढ़ाई है और पढ़ाने वाला भी कितना स्रेष्ट है बाबा ने पढ़ाने के साथ साथ लक्ष भी कितना उचा दिया है मेरा लक्ष ही है परमात्म पढ़ाई से उच्चते उच्च पद प्राप्त करना ऐसा पद सारे वर्ड के उचे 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 पदों के आगे कितना स्रेष्ट है मुझे इस एक जनम में जनम जनम के लिए श्रेष्ट पद प्राप्त होने की परमात्म गैरंटी है और क्या चाहिए मैं कितना भाग्यवान हूँ एक जनम की पढ़ाई और अनेग जनमों की प्राप्ति मेरा कितना स्रेष्ट भाग्य है स्रेष्ट पढ़ाई की प्राप्ति ही मेरा स्रेष्ट भाग्य है ये स्रेष्ट पढ़ाई सोर्स ओफ इनकम है इनकम भी इतनी जो सारा कल्प चले मेरे हर कदम में पदम है मेरे इतनी कमाई और किसी की भी हो नहीं सकती कितना बड़ा भाग्य है मेरा मैं ब्रह्मा कुमार ब्रह्मा कुमारी हूँ मेरे मस्तप पर स्रेष्ट भाग्य की लकीर चमकती हुई दिखाई दे रही है मुझे सत्गुरु श्यू परमात्मा द्वारा कितना श्रेष्ट भाग्य प्राप्त हुआ है सबसे पहले मुझे सत्गुरु से महा मंत्र मिला पवित्र बनो योगी बनो और इसी महा मंत्र द्वारा मुझे सर्व कजानों की चाबी मिल गई मेरा ये योगी जीवन पवित्र जीवन ही सर्व प्राप्तियों का आधार है पवित्रता है तो योगी जीवन है अधिकार की अनभूती है योगी बनो पवित्र बनो इस महा मंत्र रुपी चाबी से मुझे सत्गुरु द्वारा श्रेष्ट भाग्य मिला है साथ साथ वर्दान भी प्राप्त हुए है मुझे सत्गुरु द्वारा इतने वर्दान प्राप्त है जो मैं इन वर्दानों में ही पल रहा हूँ मैं कितना भाग्यवान हूँ मुझे इस ब्राम्हन जीवन में बाबा से कितना कुछ प्राप्त है वर्दान भी है पढ़ाई भी है महामंत्र की चाबी भी है तो वर्दानों की खान भी है मैं पदमा पदम भाग्यवान हूँ मुझे बाबा से भाग्य की खान प्राप्त है बाबा का खजाना सो मेरा खजाना मैं स्रेष्ट भाग्य का अधिकारी ब्राह्मन आत्मा हूँ मैं सर्व स्रेष्ट भाग्यवान आत्मा हूँ मैं बाब द्वारा श्रेष्ट वर्षा और परमात्म पाल्ना लेने वाला सर्व स्रेष्ट भाग्यवान आत्मा हूँ मैं सत्शिक्षक द्वारा श्रेष्ट पढ़ाई श्रेष्ट पद प्राप्त करने वाला श्रेष्ट कमाई करने वाला सर्व स्रेष्ट भाग्यवान आत्मा हूँ मैं सत्गुरु द्वारा महा मंत्र और सर्व वर्दान प्राप्त करने वाला सर्व स्रेष्ट भाग्यवान आत्मा हूँ मैं हर कदम में पदम जमा करने वाला अतीस रेष्ट पदमा पदम भाग्यवान आत्मा हूँ ओ श्षान आत्मा हूँ अत्मा हूँ अत्मा हूँ अत्मा हूँ झाल झाल